किया सरकार, तम है कितना दमन में तेरे देख लिया है देखेंगे, जगे है कितनी जेल में तेरे देख लिया है कोई भी काला कानू न आप लेकर के आ आज आईई सरंशार से सालिए हैया कि एलोगों को अपने पडिवार को पालने के लिए अपना घड़वार सॉड़े करे दूसरे स्वार्ज्व में जाकर करके काम करना पड़ता है और जब वहाँ काम करते हैं तो हमारे साथ क्या बरता होता है बिहारी सब्द को इन लोगों ने गाली बना दिया है उनका खेत हम काटते हैं उनके लिए ठेला रिक्षा हम चलाते हैं उनका घर हम बनाते हैं मेहनत मजदूरी करते हैं लेकिन दो सब्द सम्मान के हमको नहीं मिल वो बिहारी सब्द को गालिक बोलते हैं इसलिए यह जो हमारा बुनियादी सवाल है मैं उन नौजवानों से कहना चाहता हूं जो अपने हाथ में भाजपा का जंडा उठाए हैं दोस्त तुम नेता जी के पीछे खड़ा हो करके बंदे मातरम करोगे नेता जी संसत पहुच ज होता है किसी पार्टी या नेता का चापलूसी करना नहीं होता है इस बात को याद रखना कि अगर अपने देश अपनी मिटी से प्यार करते हो तो तुमको चिंता होनी चाहिए कि देश में प्रस्ताचार क्यों बढ़ रहा है तुमको चिंता होनी चाहिए कि हमारे स्कूल औ प्रसुन पत्र क्यों लिग कर दिया गया है तुमको चिंता होनी चाहिए कि सिपाई भर्ती में घोटाला क्यों हुआ है देश के लोगों से प्यार करना होता है यह बात अपने दिमाग में डाल दो और अगर और अगर कोई हाथ में बंदूक लेकर अपने ही देश के लोगों के उपर गोली चलाता है तो वो कुछ भी होगा लेकिन देश भक्त नहीं हो सकता यह बात है इसलिए मैं आप तमाम लोगों से कहना चाहता हूँ कि यह बड़ी लड़ाई है बड़ी लड़ाई इसलिए है कि एक तरफ आपको अपने हाथ में तिरंगा थाम कर संबिधान की प्रस्ताबना को अपने सीने से लगा कर नफरत को हराना है और दूसरी तरफ जो रोटी, रोटी, कपड़ा, मकान, सिक्षा, स्वास, सरक, बिजली, पानी, आत्मसंबान की लड़ाई है उस आत्मसंबान की लड़ाई को आगे बढ़ाना है लड़ेंगे कि नहीं लड़ेंगे सरकार को हमको बताना परेगा सरकार को हमको कहना परेगा और साहस से खड़ा हो करके सीना तान करके सरकार के आँख में आँख डाल करके बताना परेगा कि या सरकार तम है कितना दमन में तेरे देख लिया है देखेंगे जगे है कितनी जेल में तेरे देख लिया है और आज फिर से अंग्रेजों की मीती पे चलने वाली एक सरकार दिल्ली में बैठी है तो हम सरकार को कह देना चाहते हैं कि आज सरकार अगर तुम जनरल डाइड बनने के लिए तयार हो तो हम भगस्तिंग की तरफ फासी पच्चा में के लिए तयार हो इस बात को याद रखना कि अगर तुमने अपने वादे से जिस तरीके से इस देश को गुमराह किया है तुम गुमराह करोगे तो हम घर घर जा करके महले महले जा करके पूरा देश घूम करके अपनी देश की जनता को बताएंगे कि या देश वासियों ये जो लुटेडी सरकार है इसको हमको हराना और संभीधान और किष्टाना है संभीधान को बचाना में चिग लेकला किसको मानते हैं और आपके हाठ में त्रभों है तो अपने दिमाग में आप डाल लीजीए कि जिस तरीके से अंग्रेजों कर Ц send में हिंदु मुसल्मान करके इस देश की जंता को गुमराह करके दंगे फैला करके हमारे उपर राज किया था उसी तरीके से अंग्रेजों के ये चमचे देश में हिंदु मुसल्मान करके दंगे फैला करके हमारे उपर राज करना चाहते हैं तो हम इनको बता देंगे कि हिंद खेल हो कहां पे रहा है असल खेल हो रहा है कि दिन रात टीवी में हिंदू मुसल्मान चल रहा है दिन रात टीवी में हिंदू मुसल्मान क्यों चल रहा है दिन रात टीवी में हिंदू मुसल्मान इसके चल रहा है कि जब खेद में मर रहा हो किसान सीमा पे सहीद हो रहा हो दोस्त एक बार सोच करके देखो तो दिल का कोई हिसाब नहीं होता है कहते हैं ना दिल आया गदी पे तो पडी का क्या करें। प्यारवार अपनी जगह पर है थोड़ी पढ़ाई भी करोते तो नोग्री नहीं मिलेगी और नोकी नहीं यार जो है वो खिर्की से कुर्ण बाः के बाहर चला जाएंगे तो जो लोग दिल लगा विचंग हैं उनसे यह जाएना चाहता हूं कि दोस्त दिल भी अगर धरकता रहे इसके लिए पेट में अनाज का होना बहुत जरूरी है और फेट में जो अनाद पहुंचाने वाले किसान हैं उनकी हालत के बारे में तुम जान लो अगर तुम देश बचाना चाहते हो तो तुमको किसानों के बारे में सोचना चाहिए अगर तुम देश से प्यार करते हो तो तुमको मज़दूरों के बारे में सोचना चाहिए अगर तुम देश से प्यार करते हो तो तुमको अपने देश की इन्वर्स्टी और कॉलेज से भी प्यार करना चाहिए क्या इस्थिती की गई है इस देश में 12,000 किसानों ने आत्मध्या की है सरकारी आंकरा कहता है हम अखवार नहीं निकालते हैं हमारे घर में अखवार नहीं छपता है अखवार में निकला है कि पिछले पांच साल में तीन करोर सोलह लाख लोगों की नौकरियां